नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, शुगर या मधुमेह के रामबाण औषधि हम आज आप सभी को बता रहे हैं, सौ प्रतिशत परिणाम देगी, बस अपना करके देखें। आप आज के डेट में जानते हैं कि शुगर से मैक्सिमम लोग पीड़ित हो रहे हैं और बहुत तेज़ी से। तो कौन सी ऐसी होममेड रेमेडीज़ हैं जिनके सहारे हम अपने शुगर की बीमारी से निजात पा सकते हैं? ये है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। जी हाँ, इसके लिए जो आवश्यक सामग्री चाहिए होगी उसे नोट कर लीजिए। इन्देर्जो कड़वा या इन्देर्जो तल्ख 250 ग्राम, बादाम 250 ग्राम, भुने हुए चने 250 ग्राम, इनको आपको ले लेना है। इसके बाद यह योग बिल्कुल अजूबा योग है, अनेकों रोगियों पर आजमाया गया है। जी हाँ, इसके 100% रिजल्ट आए हैं। आप इस नुस्खे के रिजल्ट का अंदाज़ा यूँ लगा सकते हैं कि अगर इसको उसकी मात्रा से ज़्यादा लिया जाए तो शुगर इसके सेवन से लो होने लगती है और बादाम को इस वजह से शामिल किया गया। यह शुगर रोगी की दुर्बलता, कमजोरी सब दूर कर देता है। चने को इन्देर्जो की कड़वाहट थोड़ी कम करने के लिए मिलाया गया है इसमें। अब बनाने की विधि जान लीजिए। तीनों औषधियों का अलग-अलग पाउडर बनाएं और तीनों को मिक्स कर लीजिए। कांच के जार में रख लीजिए और खाने के बाद एक चाय वाला चम्मच एक दिन में केवल एक बार खाएं। सादे जल के साथ इसका आपको इस्तेमाल करना है। अगर आपके दोस्तों में से कोई शुगर रोग से ग्रस्त हो तो स्वयं इस योग का सेवन कर नया जीवन पाइए और अगर कोई आपका अपना शुगर रोगी है तो उसे यह योग शेयर करके नया जीवन गिफ्ट में दीजिए। सभी दोस्तों से अनुरोध है कि यह पेस्ट, सभी दोस्तों से यह अनुरोध है कि यह तरीका अपनाएं और अपने जानने वालों को भी बताएं ताकि सभी भारतवासियों को यह योग मालूम हो जाए, जिसकी वजह से वो अपने दुख से यानी कि दर्द से और इस असाध्य बीमारी से बच सके। जी हाँ दोस्तों, बस आइए जानते हैं कि इन्देर्जो के और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं जिसकी वजह से हमने इसे शामिल किया है इस औषधि में। मुंह के छालों में, जी हाँ, इन्देर्जो और काला जीरा 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर कूटकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को छालों पर दिन में दो बार लगाने से छाले नष्ट होते हैं। इन्देर्जो के बीज जौ के समान होते हैं। बवासीर, कड़वे इन्देर्जो को पानी के साथ पीसकर बेर के बराबर गोलियां बना लें। रात को सोते समय दो गोली ठंडे जल के साथ खाएं, इससे बादी बवासीर ठीक होती है। कुष्ठ या कोढ़ रोग में इन्देर्जो को पीसकर गाय के पेशाब में मिलाकर लेप करने से चर्म दल कोढ़ मिट जाता है।
पाचन की खराबी में इन्देर्जो के चूर्ण को दो दो ग्राम खाने से पेट का दर्द और मंदाग्नि समाप्त हो जाती है। पेट के कीड़े के लिए इन्देर्जो को पीसें और छानकर एक एक ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं, मल के साथ बाहर निकल जाते हैं। पीलिया अगर है आपको तो काले इन्देर्जो के बीजों का रस निकाल लें और थोड़ा थोड़ा तीन दिनों तक खाएं, आपको लाभ होगा। पथरी की बीमारी में इन्देर्जो और नौसादर का चूर्ण दूध अथवा चावल के धोए हुए पानी में डालकर पीना चाहिए। इससे पाँच दिन में पथरी गलकर निकल जाती है। नहीं निकले तो प्रयोग कुछ दिन आगे बढ़ाएं। इन्देर्जो की छाल को दही में पीसकर पिलाना चाहिए, इससे पथरी नष्ट हो जाती है। दस्त में इन्देर्जो को पीसकर चूर्ण को तीन ग्राम की मात्रा में ठंडे पानी के साथ दिन में तीन बार पिलाने से अतिसार समाप्त हो जाती है। पेट की ऐंठन, इन्देर्जो के बीजों को कुछ गर्म करके पानी में भिगोएं, बाद में उस पानी को सेवन करें, इससे पेट की ऐंठन खत्म हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।